देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है और ये वैकेंसी आ रही है अभी परमाणु ऊर्जा विभाग डिपार्टमेंट ऑफ Atomic Energy के अंदर में आता है। IREL Indian rare earth limited की तरफ से वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। इसका जो नोटिफिकेशन नंबर है, एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पर दिया गया है। इसमें जब भी पोस्ट निकल कर आ रही है, मैनेजमेंट ट्रेनिंग के पोस्ट पर वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। Detailed advertisement recruitment for the post of management trainee in various discipline. इसमें जो भी लीडिंग ब्रांच है सभी के लिए वैकेंसी है। ये कि सेंट्रल पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, जो कि आपको यहाँ पर IREL की तरफ से मिनी रत्ना कैटेगरी में आता है और ये डिपार्टमेंट ऑफ Atomic Energy परमाणु ऊर्जा विभाग के अंदर में आता है। इसके तरफ से वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पर इसकी शेड्यूल की बात करें तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ऑनलाइन इसकी जो एप्लीकेशन का जो इसका रजिस्ट्रेशन है यहाँ पर इक्कीस सात दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है और इसकी लास्ट डेट बीस अगस्त दो हज़ार तेईस है और इसकी ऑनलाइन पेमेंट करने का भी डेट बीस अगस्त दो हज़ार तेईस है और इसकी admit card second week of September में होने वाली है और टेंटेटिव डेट इसका रिटन एग्जामिनेशन का फोर्थ वीक ऑफ सितंबर या फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में होने वाली है। इसमें कौन कौन से ब्रांच के लिए वैकेंसी है तो यहाँ पर जो टेक्निकल का पोस्ट है इसमें मैकेनिकल, माइनिंग, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और मिनरल, ये सभी पोस्ट में आप लोग कर रखे हैं या इस भी ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पर एलिजिबल अप्लाई कर पाएंगे। इनकेस अगर आपका जो ब्रांच है इसमें नहीं है तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा कि आप कौन से ब्रांच से डिप्लोमा किए हैं, कौन से ब्रांच से बी बी टेक हैं, ताकि आने वाले जो वैकेंसीज होंगी मैं आपके लिए ज़रूर से लेकर के आऊँगा। यहाँ पर thirty five vacancy total post की गई है और इसकी स्टिपेंड या पे स्केल की बात करें तो fifty seven thousand per month यहाँ पर आपकी सैलरी मिलने वाली है। और आपका जब ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा, ऑन कंप्लीशन ऑफ ट्रेनिंग, जब आपका एक साल का ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आपको असिस्टेंट मैनेजर के पोस्ट पे परमानेंट जॉब मिल जाएगी, जिसकी सीटीसी देख सकते हैं thirteen point two five lakhs per annum की यहाँ पर रहने वाली है और आपकी बेसिक पे चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार के बीच में रहने वाली है, जिसमें कि और भी सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे, जैसे कि T A, D A, H R A सभी को जो भी होते हैं सभी कुछ यहाँ पर आपको पर्क्स एंड बेनिफिट मिलने वाले हैं। बात करें इसकी एज लिमिट की तो इसकी जो एज लिमिट है यहाँ पर दिया गया ट्वेंटी सेवन ईयर्स यहाँ पर अपर एज लिमिट है और इसकी यहाँ पर जो कैलकुलेशन का डेट है, कट ऑफ डेट, वो है बीस अगस्त दो हज़ार तेईस, ये कैलकुलेशन का डेट यहाँ पर रखा गया। यहाँ पर रिलैक्सेशन एज लिमिट में आपका कुछ कैटेगरी में यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा, जैसे कि ओबीसी कैटेगरी में थ्री ईयर का, एससी एसटी कैटेगरी में फाइव ईयर का, ये आपको अपर एज लिमिट में दिया गया। इनकेस अगर आपका जो एज है वो ट्वेंटी सेवन से ज़्यादा हो गया होगा तो उस केस में आपको ये लिमिट मिलने वाली है। अब बात करते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन की, तो इसकी जो क्वालिफिकेशन है मैकेनिकल, माइनिंग, इलेक्ट्रिकल, केमिकल और मिनरल, ये सभी में अगर आप लोग बी बी टेक या उसका इक्विवेलेंट डिग्री में किसी भी रिलेवेंट डिसिप्लिन में कर रखें तो आप यहाँ पर एलिजिबल अप्लाई कर पाएंगे। आपके पास graduation degree B B tech होना चाहिए इंजीनियरिंग फील्ड में। अगर आप लोग डिप्लोमा होल्डर्स हैं तो आपके लिए इसमें वैकेंसी नहीं है, आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ओनली बी बी टेक वाले कैंडिडेट इसमें एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपना ब्रांच जरूर बताइएगा कि कौन से ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन से ब्रांच से बी बी टेक किए हैं, और आप वीडियो को जरूर से लाइक करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि आने वाले जो वैकेंसीज होंगी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। और नॉन टेक्निकल फील्ड में भी कुछ वैकेंसी है, तो अगर आप उसमें कर रखे हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप ये सभी ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो इसमें कुछ एलाइड ब्रांच भी दिए गए हैं, अगर आप ये सभी से भी कर रखे हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये सभी ब्रांच एक्सेप्टेबल है। इनके अलावा अगर आपका ब्रांच कोई दूसरा होगा तो इसमें एक्सेप्टेबल या कंसीडर नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो इसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है, रिटन एग्जामिनेशन होगा जो कि दो घंटे का होगा। इसमें पेपर वन और पेपर टू होगा। पेपर वन जो है एक सौ क्वेश्चन यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप पूछे जाएंगे और पेपर टू में यहाँ पर पचास क्वेश्चन होगा, वो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा। पेपर वन का जो हंड्रेड क्वेश्चन है आपका प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि टेक्निकल पेपर जो भी होगा उससे होगा, और पचास क्वेश्चन जो पेपर टू में होगा वो आपको यहाँ पर जनरल नॉलेज या अवेयरनेस, रीजनिंग, न्यूमेरिकल एबिलिटी और जनरल इंग्लिश से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपको टू ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि वन फोर्थ का आपको निगेटिव मार्किंग भी देखने के लिए मिल रही है। तो जो भी आप इसमें एग्जाम में अटेंड करोगे तो ये ध्यान में रखिएगा, इसमें निगेटिव मार्किंग भी इसमें दिया गया। एग्जाम सेंटर की बात करें तो ये सभी लोकेशन पर आपका एग्जाम होगा, जैसे कि दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, भोपाल, लखनऊ, बेंगलुरु, कोची, भुवनेश्वर, विशाखापट्टनम, गुवाहाटी और यहाँ पर नागर। तो इनमें से जो भी आपका लोकेशन नियरेस्ट होगा, इसमें से दो एग्जामिनेशन सेंटर को आप अपने प्रेफरेंस के अनुसार से डाल सकते हैं फॉर्म भरते टाइम में। उसके बाद आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। अगर आप एग्जाम अटेंड करोगे और आपका इसमें एग्जाम जो रिजल्ट है हो जाता है तो आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। उसके बाद आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो बनाया जाएगा। बात करें प्लेस ऑफ पोस्टिंग की, तो इसकी जो प्लेस ऑफ पोस्टिंग है कहीं पर भी रहने वाली है। लिखा गया कि only candidate willing to serve anywhere in India should apply. अगर आप इंडिया में कहीं भी यहाँ पर काम करने के लिए तैयार है तो ही आप इसमें अप्लाई कीजिए। यहाँ पर इसमें साफ साफ लिखा गया है कहीं पर भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें पाँच सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर पे करने होंगे आपको, जो कि आप online debit card, credit card, net banking के माध्यम से पे कर सकते हैं। और नोट में करके लिखा गया कि S C, S T, P W D या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं और जो भी वीमेन कैंडिडेट हैं या जो भी इंटरनल कैंडिडेट हैं उन लोगों को यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। कैसे इसको अप्लाई करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा अप्लाई बटन, या आप वहाँ पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं या आप इसके Official Website पर भी विजिट करके अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं डायरेक्टली आपको लिंक दे दूंगा Apply Online का, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ओनली इंडियन नेशनल्स एलिजिबल हैं, तो ऑल इंडिया से कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हैं तो ज़रूर से आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर नहीं रखा गया, ज़रूर से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कट ऑफ डेट की बात करें तो बीस अगस्त दो हज़ार तेईस इसकी कट ऑफ डेट यहाँ पर दी गई है। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मेन इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये इसका लिंक है अप्लाई करने का, जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।